Hello friends, Yonex ZR hundred light badminton racket, इसको अनबॉक्स करके रखा है ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। इस तरह से कुछ पैकिंग आया है इसका, ठीक है, पीछे से दिखाता हूँ। ओके, कुछ इस तरह से इसका पैकिंग आया है। इसको खोल के रखा है मैंने, टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। इसके अंदर है डायरेक्ट कवर, ठीक है। तो योनेक्स, उसका टोटल डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। टेक्निकल डिस्क्रिप्शन या डिटेल्स बोल के पकाऊंगा नहीं, टेक्निकल डिटेल्स देखना है तो इसका Purchase Link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ट्रस्टेड सेलर का। ओके, इसके पहले भी मैंने एक बुक किया था, लेकिन गलती से किसी और सेलर से बुक किया, तब एक टूटा हुआ स्ट्रिंग्स के साथ रैकेट आया था, ठीक है। ट्रस्टेड सेलर का जो Purchase Link है वो दिया हुआ है, उसमें जो भी इंफॉर्मेशन है वो ट्रू है, ठीक है। वहाँ पे आप देख सकते हैं और ख़रीद भी सकते हैं अगर चाहे तो। तो ये है, आप अगर देखेंगे अमेज़ॉन का वो साइट जिसका लिंक दिया हुआ है, उसमें साइना नेहवाल को यूज़ किया है, उनका साइना नेहवाल का एक फ़ोटो यूज़ किया हुआ है। That is because developed in Japan, ठीक है, इसका जो डिज़ाइनिंग है वो जापान में डेवलप किया हुआ है, बट योनेक्स का एक फैक्ट्री है इंडिया में, कर्नाटक में है, वहाँ पे इसको मैन्युफैक्चर किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा लिखा है commodity Yonex ZR hundred light aluminium badminton racket with full cover, ठीक है। कवर जो है वो पतला है, it's okay, मतलब ये एक बजट रैकेट है विद इन फाइव हंड्रेड रुपीज़, ये फाइव ट्वेंटी नाइन का पड़ा मुझे, ठीक है। यहाँ पे एम आर पी जो है थोड़ा ज़्यादा लिखा हुआ है, ठीक है। तो ईयर ऑफ इंपोर्ट लिखा हुआ है, country of origin bold and clear India लिखा हुआ है, country of origin India, right. तो इसके साथ साथ बहुत कुछ दूसरे भी कस्टमर केयर के नंबर वंबर दिए हुए हैं, बार कोड दिया हुआ है। इसको ओपन करते हैं, इसका जो जिप है ये यहाँ से पूरा नहीं ओपन होता है। जनरली बैडमिंटन जो रहता है वो रैकेट पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ओपन होता है, यहाँ तक, लेकिन ये यहीं तक होता है और यहाँ से निकालते हैं। तो इसको निकालने का जो तरीका है वो है सामने से, ठीक है। तो इसके अंदर और कुछ भी नहीं है। बैग जो है वो कोई पैडेड वैडेड बैग नहीं है, नॉर्मल सिंपल सा एक रेक्सिन का बैग है। कितना दिन टिकेगा नो आइडिया, ठीक है। सो this is जब ये रैकेट मिला इसका बैलेंस नहीं था ठीक से, या अभी भी अगर आप इसको ठीक से देखेंगे तो मैं इसको घुमाता हूँ, आप देखेंगे हिलेगा। देखिए वो वाइब्रेट हो रहा है घूमते वक्त, राइट, वो हिल रहा, ये और भी ज़्यादा आउट था। अब to answer this question friends, कोई भी बजट रैकेट जिसमें टी जॉइंट होता है, ठीक है, वो हंड्रेड परसेंट बैलेंस्ड कभी नहीं होता है, कभी भी नहीं। आप कोई भी ब्रांड ले लो, बेसिक जो रैकेट्स होते हैं जिसमें टी जॉइंट्स होते हैं, जो एल्यूमिनियम का या स्टील का होता है, उसमें कभी भी हंड्रेड परसेंट बैलेंस नहीं होता है, वो आउट होता है। ये तो और ज़्यादा आउट था, मैंने जिस तरफ आउट था उसको थोड़ा टेढ़ा करके इसको सीधा किया। अब ले देखिए ये ठीक है, ये देखिए, ये इसको इसको सॉरी इसको अगर घुमाऊंगा मैं तो ये हिल रहा है, देख रहे हैं। तो अनटिल एंड अनलेस आप complete carbon graphite shaft, full graphite या फुल कार्बन या कार्बन ग्राफाइट का मटेरियल विथ सिंगल शाफ्ट लेते हैं तब तक ये हिलेगा, अदरवाइज इसका जो बैलेंस है वो थोड़ा सा आउट रहेगा ही। ये हो गया आपका आइसोमेट्रिक हेड, ठीक है, योनेक्स का स्टैंप मारा हुआ नेट। इसका गटिंग जो है पहले ही बता देता हूँ, एकदम बिगिनर लेवल का है ये, ठीक है। तो इसका गटिंग टेंशन जो है, आप अगर सोचेंगे अबव 22, गटिंग टेंशन कोई भी साइट पे मेंशन नहीं किया हुआ है, इसका मतलब इसके ऊपर आप ज़्यादा टेंशन नहीं दे सकते। ये कवर किया हुआ है, आपके सामने ही खोलता हूँ ये, ठीक है। तो यहाँ पे एक सेलो टेप है, यहाँ पर भी एक सेलो टेप है। ये काफ़ी अच्छा ग्रिप है, ठीक है। और ग्रिप जो है ये सर्कुलर ग्रिप नहीं है, ये आपका जैसे एक ये होता है ना डिज़ाइन, ये वो फॉर बेटर ग्रिप, मतलब ये इधर पकड़ने के लिए और ऐसा करके, ठीक है। तो उस हिसाब से ये यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, Z R developed by Yonex Japan, low torsion steel shaft. ये जो शाफ्ट है ये लो टॉर्शन स्टील है और ये जो है ये एल्यूमिनियम है। Z R hundred light made in India. यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो छोटे छोटे में आपको दिखेगा Made in India, ओके। तो इस तरह से है इसका जो ये ग्रिप है, ये प्रॉपर लाइक पूरा फिट है, गुड फॉर यूज़। अब इसे यूज़ कौन करेगा?
आपका बच्चा जिसको कुछ भी बैडमिंटन नहीं आता है, ए बी सी डी कुछ नहीं, जस्ट एक वीक हो गया या दो दिन हो गए जो उसने कोचिंग ज्वाइन किया है बैडमिंटन का, ऐसे बच्चे शॉट कम मारते हैं और बैट को ज़्यादा पटकते हैं। ये उन लोगों के लिए है। इससे आप हैवी ड्यूटी यूज़ नहीं कर सकते। एक बार आपके बच्चा ट्रेन हो गया और उसके हाथ में टेक्निक और मोमेंटम दोनों आ गया, ये रैकेट को आपको फेंकना पड़ेगा। This racket can be used till the time आपका बच्चा प्रॉपर टॉसिंग करने लगे, बस। और जो ट्रेनर्स है, ट्रेनर लोग ज़्यादा हल्का हाथ से यूज़ करते हैं, राइट? एकदम सिर्फ शटल उठा के देना और बच्चे को बोलना हाँ मार, हाथ सीधा कर, ओके फिंगर सीधा, होल्ड द रैकेट प्रॉपरली। ये जो ट्रेनिंग है, स्टार्टर्स, बिगिनर्स, ट्रेनर्स, ट्रेनर लोग जो है वो प्रोफेशनली दूसरे रैकेट्स लेते हैं, लेकिन बच्चों को अगर ट्रेन करना है तो इतना एक्सपेंसिव रैकेट लाने लाते नहीं है, तो वो लोग ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और कुछ यूज़ नहीं है इस रैकेट का। गटिंग ले दे के मेरे हिसाब से तो ये 18 एल बी एस तक होना चाहिए, उससे ज़्यादा करेंगे फ्रेम टूट जाएगा, एल्यूमिनियम है। लेकिन द गुड थिंग इज़ हल्का है आपका बच्चा। ये देखिए आवाज़ कितना, ठीक है, बिजली के तरह चलता है, लेकिन इसका टेंशन जो है, ये फ्रेम जो है ये आउट है, हल्का सा आउट है, वो रहेगा। बाय द टाइम आपके बच्चे को समझ जाए कि रैकेट पकड़ते कैसे है, टॉसिंग कैसे करते हैं, और उनके हाथ में जो टेक्निक है टॉसिंग का और स्मैश का, वो एक बार स्टाइल फिट हो गया तो ये रैकेट आपका कोई काम का नहीं है, क्योंकि ये रैकेट खुद ब खुद ही जो मोमेंटम है, प्रॉपर टेक्निक यूज़ करने के बाद जो मोमेंटम आता है, वो मोमेंटम एक बार आ गया तो ये रैकेट खुद ब खुद टूट जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा, ठीक है। आप इसको ऑर्डर कर सकने के लिए यहाँ पे आइसोमेट्रिक लिखा है, देखिए आइसोमेट्रिक हेड है, ठीक है। स्लीव्स अच्छे दिए हैं, प्रॉपर स्लीव्स है, ठीक है। यहाँ पे लाइट लिखा हुआ है, ZR 100 Light. यहाँ पे योनेक्स का स्टैम्प लगा हुआ है, टी जॉइंट है, सिंपल टी जॉइंट है, कोई भी खासियत नहीं है इस टी जॉइंट में, just a beginner level racket, ठीक है। यहाँ पे आपका योनेक्स का जैसे हर रैकेट में रहता है वो दिया हुआ है। इसके ऊपर बेहतर होगा कि आप कोई भी स्पोर्ट्स के दुकान में जाके एक ग्रिप चढ़ा ले, ताकि ग्रिप ये क्या है, कुछ दिन बाद मैला होने के बाद ये स्लिपरी हो जाएगा डस्ट की वजह से, तो इट विल बी एडवाइजेबल कि आप इसके ऊपर एक ग्रिप चढ़ा ले। यहाँ पे एक नंबर मेंशन्ड है, ये नंबर आप योनेक्स के साइट पे जाकर डालेंगे तो ये प्रोडक्ट जेन्युइन है कि नहीं वो मालूम पड़ जाएगा आपको। तो इतना ही। ये बैडमिंटन का रैकेट अगर आपको ऑर्डर करना है अपने बच्चे के लिए तो नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और ऑर्डर कीजिए। Thank you so much, take care, bye bye.